नमस्ते, आप सबका वेलकम है Simran Ki Rasoi में। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही kantola ki sabji, सूखे kantola ki sabji। इसे कई काफ़ी लोग कहते हैं कंकोड़ा। ये हमारे शरीर के लिए इतने ज़्यादा फ़ायदेमंद है ना, जिसकी कोई हद नहीं है। बनाने में भी आसान और खाने में मज़ेदार। उसके लिए आपको चाहिए सबसे पहले kantola। ये मैंने 250 ग्राम जितने लिए हैं। इसके ऊपर का छिलका नहीं निकालना है, पानी से अच्छे से धोकर साफ़ कपड़े से पोंछकर ऊपर नीचे से थोड़ा सा काट कर इसे लंबे लंबे टुकड़ों में काट लेना है बीज के साथ ही। अब गैस को ऑन करके कढ़ाई रख देनी है। एक चम्मच इसके अंदर तेल डाल देना है। जैसे ही तेल गर्म हो जाए तो चार से पाँच लहसुन के कलियों को छीलकर बारीक काट कर डाल दे और तीन से चार हरी मिर्ची को बीच से काट कर टुकड़े कर कर डाल दे। हल्का सा भून लीजिए, उसके बाद ये कटे हुए टुकड़े डाल दे kantola के और बस इसे आपको खुला ही अच्छे से भूनना है, लगभग ऐसे ही दो से तीन मिनट के लिए मिलाते जाए और लहसुन हरी मिर्ची के साथ ऐसे अच्छे से भूनें। ये सब्जी बनाना बहुत ही आसान है और खाने के तो इसके बहुत अलग-अलग अनेक फ़ायदे हैं। और ये वाले मौसम में ना ये काफ़ी ज़्यादा आते हैं बाज़ार में, तो सब्जी मंडी से फटाफट से लेके आओ और इसे बना लीजिए। देखिए दो से तीन मिनट तक भूनने के बाद स्वाद के अनुसार नमक डाल दे और चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर डालकर इसे और अच्छे से मिलाते हुए एक मिनट के लिए और भूनना है। जैसे एक मिनट हो जाए तो इसे ढककर धीमी आंच पर तीन से चार मिनट के लिए पका लेना है। ये फटाफट से पक जाते हैं, तो लगभग तीन से चार मिनट हो चुके हैं और इसे धीमी आंच पर ही पकाना। और आप देखिए कुछ ऐसे हो चुके। अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर। अगर आप नहीं डालना चाहते तो मत डालना, हरी मिर्ची तो वैसे ही डाली है, पर हमें थोड़ा सा तीखा खाना पसंद है, हल्का सा kantola ki sabji में ही सिर्फ, तो मैंने थोड़ी सी मिर्ची डाल दी और अच्छे से मिला लिया है। दो मिनट तक पका लिया था, बनकर तैयार है ये सूखे kantola ki sabji। खास करके आप इसे ले सकते हैं रोटी के साथ, या दाल चावल बनाए तो साइड में सूखी सब्जी के तौर पर लीजिए, या फिर खिचड़ी के साथ या चावल के साथ। अगर आपको सूखी सब्जी खाना पसंद है तो ट्राई करना, बहुत ही हेल्दी और टेस्टी सब्जी है। और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।